नमस्कार, मैं हूं अमित वर्मा और आज जो है झारखंड सचिवालय पेपर 2 खोरठा भाषा में से जो छाँहइर कहानी संग्रह है उसमें से एक कहानी है चोर, चोर डकैत लुटेरा। ठीक है, इसको जो है आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। ये जो चोर डकैत लुटेरा है, इसमें होता क्या है कि एक हरखू नाम का एक लड़का होता है, ठीक है, और वही जो है थोड़ा बहुत चोरी किया हुआ होता है। तो आप लोग देखे होंगे कि समाज में जो है आपके आसपास या फिर आपके गांव मोहल्ला में जो है या फिर समाज में जो कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बिना मेहनत के जो है, बिना मेहनत किए हुए पैसा कमाते हैं या फिर अच्छे से जो है वो ज़िंदगी जीना चाहते हैं लेकिन मेहनत करना नहीं चाहते हैं। ठीक है, उसमें से चोर जो होते हैं सेम इसी तरह से होते हैं, बिना मेहनत किए हुए जो है ये सब जो है अपना पैसा कमा, कमाने का काम करते हैं, बिना मेहनत के शान शौकत जिए वाला। ठीक है, तो इसमें एक पात्र है जिसका नाम है हरखू। इसी के बारे में पूरा बताया गया कि किस प्रकार चोरी करता है और कितने साल की सज़ा होती है और किस प्रकार जो है इसके लाइफ में जो है बदलाव होती है। ठीक है, इसमें एक और पात्र है, ठीक है, जो जलालुद्दीन नाम है। ठीक है, जलालुद्दीन नाम है, इसके बारे में आप लोग आप देखिएगा। ठीक है, ये भी बहुत बड़ा जो है चोर, चोर होता है, लेकिन ये चोरी करता है उसी के घर में जो ज़्यादा पैसा लूटता है, जैसे भ्रष्टाचारी के मामले में जो ज़्यादा आगे रहता है ना, उसी के घर में चोरी करता है, गरीबों को जो है दान दे देता है जलालुद्दीन। ठीक है, तो आगे हम लोग पढ़ेंगे तो सारी चीज़ आपको समझ में आ जाएगी कि आखिर इस कहानी में है क्या। तो यहाँ पर देखिए कि हरखू आजे जेल से छुट्टी के घर आयल रहे 6 बछर बाद। और जो है हरखू जो नाम का लड़का है वो जेल से छूट के आया है 6 साल के बाद। ठीक है, और हरखू के जेल, हरखू के जेल हेल रही ओकर गुनाह रही सरकारी बिजली तार काटल कर। और इसलिए जेल हुआ था हरखू को कि ये जो है सरकारी बिजली जो होता है, ठीक है, उसका तार जो है इन्होंने काट दिया था, जिसके कारण जो है ये जो है इसको जेल की सजा हुई थी। और रंगे हाथ बिजली तार काटते तो नहीं पकड़ाइल, मगर ओकर घरे वो चोरी के तार बरामद होल रही। ठीक है, और रंगे हाथ तो तार चोरी करते हुए जो है इसको हरखू को नहीं पकड़ा गया था, लेकिन हरखू के घर से जो है तार बरामद किया गया था, जिसके कारण जो है इसको सजा हुई थी और जेल जाना पड़ा था। हरखू ऊपर, हरखू ऊपर आगुओ ले एगो घर ढुकी चोरी के केस रही। और ये जो हरखू है इस, इस पर जो है पहले भी एक केस था, ठीक है, घर में घुस के चोरी किया हुआ होता है। और दुइयो चोरी के मामले में 500 की 1000 रुपये सामान होतले चोरी गेल। और जो भी चोरी किया था, जैसे कि पहले जो चोरी किया था घर में घुस के और बाद में चोरी किया था सरकारी तार काट लिया था, तो इनका कीमत कितना था? इनका कीमत था 500 की 1000 रुपया के सामान जो है ये चोरी कर लिया था। और सजा होल रही 6 बछर। और ये दोनों में जो है जो चोरी किया था, एक जो तार चोरी किया था, एक घर में जो घुसा था हरखू, ये दोनों में जो है इसको सजा मिली थी 6 बछर की, ठीक है। 3 बछर हजायत के नाम पर और 3 बछर सजाइत के नाम पर, ठीक है। तो इसको जो है कितने वर्ष की सजा मिली थी हरखू को चोरी के मामले में, तो 6 वर्ष की सजा मिली थी। इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आगे थोड़ा सा देखिए यहाँ पर कि हरखू गांव घारे के गरीब आदमी रहे, ओकर बाप दादा आराम तलफ आदमी हथी रहतीन। जमीन जगह तो ढेर रहे ओकर बाप दादा, मगर मेहनत कम, खाए पिए ठाट बैठाए में बेसी, जमीन जायदाद और साव महाजन ठिन सो बेच खुच के सिरायथिल रहल। और कहता है कि हरखू जो है गांव के जो है गरीब आदमी होता है, ठीक है, जो चोरी करने के मामले में इसको जो है 6 वर्ष की सजा हो जाती है। इसको पहला चोरी करता है बिजली का तार और दूसरा चोरी करता है किसी के घर में घुस के जो है सामान चोरी करता है, ठीक है। इसके लिए जो है हरखू को जो है 6 साल की सजा होती है। ये जो हरखू है गरीब परिवार से रहता है, लेकिन इसके बाप दादा जो है काफ़ी रंगदार रंगदार हुआ करते थे। लेकिन बाप दादा जो है रंगदार हुआ करते थे, लेकिन इसके बाप दादा जो है वो मेहनत करने से थोड़ा सा बचते थे, ठीक है, और ठाट बाट से खाना पीना खाया करते थे, ठाट बाट से जो है रहा करते थे, जिसके कारण इन्होंने किया क्या, इसके बाप दादा ने जो है जमीन जो भी था, ठीक है, काम धाम तो करना नहीं था, ठाट बाट से बैठ के केवल खाया करते थे इसके बाप दादा लोग। तो वो सब इसके जो बाप दादा लोग थे, ठीक है, ये सब क्या किए, जमीन जायदाद जो है ये सब ये लोग बेच दिए। और ये सब जब बेच दिए तो कुछ जमीन बचा नहीं, तो हरखू के पास फिर क्या मिलेगा, तो हरखू फिर चोरी करने को उतर गया, कोई साधन वगैरह नहीं था। और सेम जो है इसके जैसे इसके बाप दादा थे कि कुछ काम धाम करना नहीं है और बैठे बैठे जो खाना है, ठीक है, और जो भी कुछ है उसको बेच बेच के खाते गया, और लास्ट में एक ऐसा समय आया कि कुछ बेचने का चीज़ ही नहीं रहा और फिर काफ़ी गरीब हो गया, ठीक है। और यही लक्षण जो है हरखू के पास भी था। हरखू भी जो है काम धंधा से करने से कतराता था, आगे आपको बताएंगे, और चोरी करने में उतर गया, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए कि तनी मनी बचल खुचल रहबो करे तो ध्यान से देखे सुने वाला नहीं। और कहता कि थोड़ा बहुत जो भी जमीन बच गया था बाप दादा का, उसका वो जमीन जो है या फिर वो संपत्ति जो है उसको जो है देख रेख करने वाला कोई नहीं था। मनक आलस तनक आलस और ज्ञाने के कमी के चलते धनी से गरीब हो गए और हरखू के परिवार। और कहता कि जो हरखू का परिवार है इसके पास काफ़ी संपत्ति था, हरखू के जो बाप दादा थे इसके पास काफ़ी संपत्ति था, लेकिन आलस के कारण जो है ये लोग काम धाम करना पसंद नहीं करते थे, जिसके कारण क्या है जो संपत्ति था उसको बेचते गया, खाते गया, बेचते गया, खाते गया, और एक ऐसा समय आया कि संपत्ति तो खत्म हो गया, ठीक है, और खाने को कुछ नहीं बचा, समझ रहे ना। और जो भी बचा था तो आलस के कारण ये सब कुछ करता नहीं था, मतलब घर बैठे खाना इसको जो है पसंद था, ठीक है, ठाट बाट से। तो वही कह रहा है कि आलस के कारण जो है और ज्ञान की कमी के कारण जो है ये जो है धनी से गरीब हो गए, ठीक है, धनी मतलब अच्छे आदमी से गरीब आदमी बन गया। किसके कमी के कारण, आलस और ज्ञान के कमी के कारण, इसको जरूर याद रखना, आलस और ये जो आलस और ज्ञान के कमी के कारण जो है ये धनी से गरीब हो गया था, इसको जरूर याद रखिए, इस पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो हरखू भी जो है सेम अपने बाप दादा जैसा ही निकला था, ये भी जो है कोई काम करना नहीं चाह रहा था, घर में तो कोई संपत्ति था नहीं और कोई काम करके ये पैसा कमाना नहीं चाह रहा था, तो ये भी जो है चोरी करना स्टार्ट कर दिया था। अब आगे देखिए क्या होता है। तो हरखुओ तो खानदान कर रहन सहन से कत्ते दूर जाए पारतल। और कहता है कि हरखुओ जो है अपने खानदान के जैसा ही करने लगा, ये भी जो है कमाना धमाना कुछ था नहीं, चोरी करके जो है छोटा मोटा चोरी करके जो है अपना जिंदगी जो है चला रहा था। हरखुओ अपन बाप दादा के चाले चलल, मेहनत कम ठाठ बाट बेसी और खान पीन बिना दारू बिना सर शिकार तो मुँहे झुकबे ना करते। और कहता है कि हरखू जो है अपने बाप दादा के जैसा सीख गया था, ठीक है, हरखू जो है अपने बाप दादा के जैसा जो है सीख गया था कि मेहनत नहीं करना है, ठाठ बाट से रहना है और खान पीन में जो है दारू के बिना खाना गजाएगा नहीं, ठीक है। तो काफ़ी शान से रहता था, लेकिन कमाने का जो है पैसे के जरिया नहीं था, इसलिए चोरी करने लगा था हरखू। हरखू कर आदत, हरखू कर आदत है गेल रहे बिना खटे खाए पिए ले, हालांकि खाए पिए के जुगाड़ होवे हले चोरी करके। और कहता है कि जो ये हरखू जो है, ये जो ये लड़का जो है, इसको जो है आदत पड़ गया था बिना जो है मेहनत किए खाने पीने का, ठीक है। और कैसे खाता पीता था, तो खाता पीता था और कैसे करके, चोरी करके, ठीक है, चोरी करता था और उसी से कुछ पैसा वैसा जो चोरी करता था या सामान चोरी करता था उसको बेच के जो पैसा आता था उसी से जो है अपना ये ज़िंदगी चला रहा था, चोरी डकैती करके थोड़ा, लेकिन छोटा मोटा करता था, बड़ा बड़ा नहीं। चोरी करहे में मेहनत करे पड़े हतलई, मगर घंटा आध घंटा मेहनत ही। और कहता है कि देखो अब चोरी भी करोगे तो मेहनत लगेगा ही ना। अब जैसे कि बारह बजे रात में चोरी करने जा रहे हो किसी के घर में, तो आपको जो है दो तीन घंटा का तो टाइम वेस्ट होगा ना। तो वही कह रहा है कि चोरी करो में तो मेहनत करने पड़ता है, मगर घंटा और आध घंटा मतलब बहुत कम समय लगता है चोरी करने में। लेकिन आप मेहनत करोगे, अगर आपको पैसा कमाना है तो आपको जो है कहीं मजदूरी काम करोगे तो छः से आठ घंटा तो आपको काम करना ही पड़ेगा ना। लेकिन ये सबसे दूर रह करके जो है हरखू जो है मात्र आधा एक घंटा काम करता था चोरी का, और उसी से जो है अपना ज़िंदगी चला रहा था। चोर कर बेईमान कर लूच कर बुद्धि बड़ा तेज रहे हैं। और कहता है कि चोर कर जो है उसका जो चोर होते हैं वो सब जो है बेईमान होता है, ठीक है, और बुद्धि बहुत तेज होता है। बेस बेस आदमी के ठके में बेईमानी करे हैं, लूज मदारी करे हैं और कोनो देर ना लगा। कहता है कि बेस बेस आदमी को जो है ठगने में जो है बेईमानी करने में जो है ये सब चोर को जो है ज़्यादा समय नहीं लगता था। सर शिकायत के डरे इजाज़त वाला आदमी कहूँ बोलबे बचकबे नाय, गरीब जान के छोड़ देल और बाद ओखनी शेर से सवा शेर सियार बाघ बन जाए। और कहता है कि ये सब जो है छोटा मोटा चोरी करते थे, ठीक है, लेकिन गरीब समझ के जो है लोग इन लोग इन ये सबको जो है छोटा छोटा चोर को जो है छोड़ देता था, और ये सब फिर जो है आदत बन जाता था कि चलो छोटा मोटा चोरी किया आज छूट गए, और फिर दोबारा चोरी करने ये सब जो है निकल जाता था। और यही कह रहा है कि ये सब जो है शेर से जो है सवा सेर सियार से, ठीक है, मतलब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, वही चीज़ हम आपको पढ़ दे रहे हैं। यहाँ पे लिखा है यहाँ पर कि क्या बन जाता था, क्या आदत लग गया था इसका कि चोरी तो करता था, चोरी करने के बाद ये छूट भी जाता था, गरीब समझ के इसको छोड़ देते थे। तो वही कह रहा है कि सवा सेर सियार से बाघ बनी जहाज, और कहता है कि सवा सेर सियार से जो है ये बाघ बन जाता था, ठीक है, मतलब इसका जो है थोड़ा सा और मनोबल, मनोबल जो है बढ़ जाता था कि चलो चोरी करेंगे तो छोड़ ही दे रहा है ना, इसलिए फिर दोबारा चोरी करने निकल जाता था, ठीक है। उसके बाद जो है हरखू जखन जेल रहे कैगो चोर बदमाश डकैत लुटेरा संग भेंट रहे। और जब हरखू जब जेल गया था 6 वर्ष के लिए, ठीक है, तो उस समय जेल में जो है काफ़ी और भी चोर बदमाश डकैत लुटेरा संग से इनका भेंट हुआ। और हरखू तो छोट चोर कर ले रहे और 6 बछर का सजा भुगते हलक। और हरखू जो है छोटा चोरी किया हुआ होता है। यहाँ कहा जा रहा है कि हरखू तो छोट चोरी कर ले रहे और 6 बछर का सजा भुगते हलक। और कहता है कि हरखू जो है ये छोटा चोरी करता था, जिसके कारण जो है इसको जो है 6 साल का जो है सजा सुनाया गया था। वकर ले बेसी बेसी गुनाह करी के जेल ढुकल रहा तो मगर ओखनी के सजा कमे दिन कर रहलन। और कहता है कि इससे भी ज़्यादा ज़्यादा कुछ चोरी बदमाश डकैत जो है इस जेल में थे, जिसका जो है बहुत ही कम सज़ा सुनाया गया था, ठीक है। ये जो हरखू था इसको 6 साल की सज़ा सुनाया गया था, लेकिन और भी जो इससे और ज़्यादा बदमाश लोग थे जो जेल में, उसको जो है कम सज़ा सुनाया गया था, 2 साल 3 का साल का सज़ा सुनाया गया था। क्यों सुना, क्यों जो है दूसरों को जो है कम सज़ा सुनाया गया था, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि बोड़ बोड़ गुनाह करे वाला के बोड़ बोड़ बचवे वाला है। और कहता है कि बड़ा बड़ा चोरी करने वाला जो है ना, उसको जो है बड़ा बड़ा लोग उसके जो है पैरवी करने वाला, बड़े बड़े लोग उसके पीछे पड़े हैं और वो सब मिल के जो है इसको जो है उसका सज़ा जो है कम करवा देता है। लेकिन ये हरखू जो है गरीब परिवार का है, इसका परिवार तो कुछ उतने बड़े है नहीं, खानदान इसका जो है नेता मंत्री से मिला होता नहीं है, ठीक है, तो ये बेचारा फंस जाता है जेल में। 6 साल इसका सज़ा होता है, लेकिन इससे जो ज़्यादा चोरी डकैती करता है उसको जो है कम सज़ा होता है, क्योंकि बड़े बड़े चोरी करने वाले के पीछे जो है बड़े बड़े लोगों की हाथ होती है, ठीक है। पैरवी करे वाला रहे हलथिन सेला केस लड़के गवाह के मुँह बंद कराए के केस खत्म करवे हला। और कहता है कि जो बड़े बड़े चोर जो लोग होते हैं, ठीक है, उनके पीछे जो है बड़े बड़े लोग होते हैं, बड़े बड़े पैरवी करने वाले होते हैं, और इन लोगों के जो है केस लड़ के जो है बड़े बड़े चोरों का जो है केस लड़ के जो है बड़े बड़े लोग जो है इन लोगों को जो है कम सज़ा सुनवाते हैं, ठीक है। और ये बात हरखू बेरा लेखे बुझे है। और ये जो कहा जाता है कि ये बात जो है हरखू जो है जेल जाने के बाद जो है समझ जाता है कि हम जो है छोटा मोटा चोरी किए हैं और हमको जो है 6 वर्ष की जो है सज़ा हुई है, और इस जेल में जो है हमसे भी जो ज़्यादा बड़ा बड़ा गुनाह किया है उसको जो है कम सज़ा हुई है। कम सज़ा होने का कारण यही हरखू सोच रहा है कि इसके पीछे जो है बड़े बड़े लोगों की हाथ ही है, इसके पीछे जो है नेता मंत्री का हाथ है, और नेता मंत्री लोग जो है इसको छुड़ाने के लिए जो है केस वगैरह जो है लड़ते हैं, और फिर जो बड़े बड़े चोर होते हैं उसका सज़ा जो है कम जो है करवा देते हैं सब, ठीक है, पैसे उसे दे करके। उसके बाद क्या होता है उसको देखिए यहाँ पर।
कि ऊ देखले रहे जेल भीतर जलालुद्दीन डकैत के। ठीक है, तो आपको बोले थे ना कि जलालुद्दीन एगो डकैत आपको देखने को मिलेगा, दो ही पात्र तो हैं, एक हरखू और एक जलालुद्दीन डकैत। ठीक है, तो ये जो है हरखू जो है ये जेल में एक डकैत को देखता है जिसका नाम होता है जलालुद्दीन डकैत। ठीक है, का ठाठ बाट रह के ओकर झोले के भीतरो, और कहता है कि जेल में रह के जो है, ठीक है, जेल में रह के जो है जलालुद्दीन डकैत का जो है इसका ठाठ बाट जो है, इसका रंगदारी जो है हरखू देखता है। ठीक है, बड़का बड़का डाका डाले हलक जलालुद्दीन। और ये जो जलालुद्दीन जो है ना, हरखू तो छोटा छोटा चोरी करता था, गांव में घर में घुस के जो है तार चोरी कर लिया, तो छोटा मोटा चीज चोरी करता था हरखू, लेकिन जलालुद्दीन डकैत जो था ये बहुत बड़ा बड़ा चोरी करता था ये। ठीक है, बड़ा बड़ा डाका डालता था। जमानते झटे के छूटे हलक, और ये जो है इसको जमानत भी मिल जाता था क्योंकि इसके पीछे बड़े बड़े लोगों की हाथ थी और वो लोग जो है बचा लेता था। लेकिन हरखू जो है छोटा चोर था, इसका पहुंच बड़े बड़े लोगों के पास नहीं था, कोई पैरवी सोर्स करने वाला नहीं था, इसलिए जो है हरखू को जो है ज़्यादा सजा मिलता है। ठीक है, जमानत ले छूटतल फिर डाका कहो डालता और फिर जेल जाए धरा ले। और कहता है कि जमानत से जब छूटता था, ठीक है, जलालुद्दीन डकैत, तो फिर कहीं पे जाके जो है डाका डाल देता था और फिर जो है जेल चला जाता था। ठीक है, तो ये जो है छूटते रहता था, जेल चले जाता था। क्यों? क्योंकि इसके पीछे जो है बड़े बड़े लोग जो है इसके मंत्री ये सब जो है दोस्त हुआ करते थे जलालुद्दीन डकैत के, जिसके कारण जो है सब वो सब जो मंत्री वगैरह जो है या बड़े बड़े जो लोग हैं इसको जो है जमानत दिलवा देते थे केस वगैरह लड़के। ठीक है, इसलिए इसको जो है कम सजा होती थी क्योंकि इसके पीछे बड़े बड़े लोगों की जो है हाथ हुआ करता था। पुलिसों ओकर बेस लेखे चीन्हे हलथी और वकीलों मुख्तार। देखो यहाँ पे पुलिस भी जो है जलालुद्दीन डकैत को चिन्हता था, पुलिस भी जो है इससे मिला हुआ था। ठीक है, और वकील भी जो है, वकील का नाम क्या है? मुख्तार। इसको जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, कि मुख्तार, पुलिस वकील का नाम क्या था इस कहानी में, तो मुख्तार था। उसके बाद कहता है कि का शान से जिए हले जलालुद्दीन, और जलालुद्दीन जो है काफ़ी शान से जो है जीता था, इसको कोई डर नहीं था कि हम जेल जाएंगे तो क्या होगा नहीं होगा। ये जानता है कि हम अगर जेल जाएंगे तो हमारे पीछे जितने बड़े बड़े लोग हैं वो जो है सोर्स पैरवी करवा के जो है हमको छुड़वा ही लेंगे जेल से। ठीक है, इसलिए जब जेल से निकलता तो फिर डाका मारता था, फिर चोरी करता था, बड़ा बड़ा चोरी करता था। ठीक है, इसको टेंशन नहीं होता था, इसलिए शान से जो है जलालुद्दीन डकैत जो है ये जो है अपना जो जिंदगी जो है जिया करता था। हाँ, जलालुद्दीन ओकरे हियाँ डकैती करतल जे गरीब के चूसे हलथिन। और ये जो जलालुद्दीन डकैत जो शान से जो जीता था ना, ये उसी के यहाँ डकैती करता था जो गरीबों के साथ जो है शोषण करता था, गरीबों को जो है खून चूसने का काम किया करता था। ठीक है, बैंक डाका, सड़क लूट, ट्रेन लूट ओकर धंधा ना रहे। ये जलालुद्दीन डकैत जो है ये कभी बैंक उंक नहीं लूटता थे, सड़क नहीं लूटते थे, ट्रेन नहीं लूटते थे। ठीक है, ये क्या करते थे, उन लोगों के घर लूटते थे जो गरीबों के साथ शोषण करता है, गरीबों को जो है खून चूसने का काम करता है। ठीक है, गरीबों पर जो है अत्याचार करता है। जलालुद्दीन सरकारी चीज के नुकसान नहीं पहुंचावे हलक, और ये जो जलालुद्दीन है ये सरकारी चीज को जो है नुकसान नहीं पहुंचाता है। गरीब दुख के नाय सतवे हलक, गरीब लोगों को भी जो है जलालुद्दीन कभी नहीं सताता था, गरीब के घर चोरी नहीं करता था ये, बल्कि जरूरत पड़ले गरीब दुख के मदद करता। और कहता है कि ये जो है जब जरूरत पड़ता था तो गरीब और दुखी जो रहते थे उसका जो है ये मेहनत भी करते थे, मदद भी करते थे। गाँवे घरे शहर बाजारे ओकर बेस इज्जत सम्मान रहे। और गांव घर जो है शहर बाजार में जो है इसका काफी इज्जत था, क्योंकि जो है ये गरीबों के साथ जो है शोषण नहीं करता था, गरीबों के घर चोरी नहीं करता था, चोरी उसी के घर करता था जो गरीबों को शोषण करता था। बड़े बड़े लोगों के घर चोरी करता था जो गरीबों को शोषण करता था। हाँ, गरीब गरीब को जब कभी अगर कुछ मदद की जरूरत पड़ती थी तो जलालुद्दीन जो है ये हेल्प भी करता था, ठीक है। पुलिसो अफसरों संग ओकर उठन बैठन रही। ये जो जलालुद्दीन डकैत था ना, जो बड़े बड़े डाका डाला करता था, ये जो है इसका पहुंच जो है पुलिस अफसर के साथ भी था। और जवान धड़िंगा रहे, और कहता है कि जवान था ये, ठीक है। जलालुद्दीन डकैत जो है ये जवान था। उसके बाद क्या होता है उसको देखिए। इसके चेहरे में जो है, इसके चेहरे में जो है ना कोनो सिकन रही ना कोनो डर भय रही, ठीक है। और इस, इसके चेहरे में मतलब काफ़ी शान से घूमता था। इसका जान पहचान भी पुलिस अफसरों के साथ था। ये चोरी भी जो है उसी के घर करता था जो गरीबों के साथ शोषण करता था, गरीबों को जो है खून चूसने का काम करता था, ठीक है। इसलिए काफ़ी शान से जीता था। एक जेल भी चला जाता था ना तो इसके पीछे इतने पुलिस अफसर थे जान पहचान के कि पैरवी से करके जो है इसका जो है सज़ा जो है कम करवा देता था और फिर जेल से बाहर निकल जाता था और फिर जो है चोरी वोरी करने लगता था जलालुद्दीन डकैत, ठीक है। तो इसके बारे में आपने समझ लिया ना। अब थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्या है उसको देखिए। ये जो छोटा चोर जो हरखू था ना, ये जलालुद्दीन कर रहन सहन विचार भाव ठाट बाट देख के भौचक रहे, मतलब आश्चर्य रह गया कि ये जलालुद्दीन जो डकैत है इसको, इसका जो रहन सहन और भाव विचार वो देख कर जो है ये जो हरखू है काफ़ी आश्चर्य हो गया। वो सोचे हेल आपन ही हीन भाव समय लागले ओकर हिदा में, आपन के छोट और नाचीज बूझे लागल। और फिर जो है हरखू जो है जब इसका रहन सहन और विचार भाव को जब देखा जलालुद्दीन के, तो फिर हरखू जो है अपने को जो है बहुत ही कोसने लगा और छोट और नाचीज बूझे लागल, समझ रहे हैं, अपने आप को बहुत ही गलत फील करने लगा कि हम जो चोरी कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, चोरी नहीं करना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद कहता है कि हरखू आरो देखल जेहल भीतर में, ठीक है, हरखू आरो देखल जेहल भीतरे, और, और भी जो है बहुत कुछ जो है हरखू जेल में देखता है। बैंक लूट कांड चार पांच गो छोकरा धरायल रहत, और बैंक लूट कांड में जो है पांच गो जो है जवान छोकरा जो है वो यहाँ पे धराया था। कितने धराए थे इसको याद रखिएगा कि बैंक लूट, लूट कांड में जो है पांच गो लड़का जो है धराया हुआ था, वो भी जो है जेल गया था, ठीक है। हरखू भी जो है जेल गया था। हरखू जो है छोटा छोटा काम चोरी करके जो है जेल गया था, और बाकी और जो लोग थे वो सब बड़े बड़े कांड करते थे, बड़े बड़े चोरी डकैत करके जो है जेल गए हुए थे। सौभे अठारह से बाईस पच्चीस बछर के भीतरे के जवान सुंदर भुजा कायक रहे। और कहता है कि सब जो है 22 से 25 बछर के लड़का लोग थे जो पांचों जो बैंक डकैती के कांड में जो पांच लोग जो जेल गए थे, जिसको हरखू ने जेल में देखा था, वो सब जो है उसका उम्र जो है 22 से 25 वर्ष था और जवान थे और सुंदर दिखते थे, ठीक है। जेहल ढुकल रहत तखन चेहरा मलिन हो रहीन, मगर लजाइल तरी नाय जैसे ओखनी कोनो बड़का गुना नखत करल। और जब जेल घुसता था ये पांचों लड़का, तो थोड़ा सा जो है उसका चेहरा जो है डाउन रहता था, लेकिन लजाता नहीं था, ठीक है। उसको इसलिए नहीं लजाता था क्योंकि जो है अपने आप को नहीं समझता था कि हम लोग जो है बड़का गुनाह किए हुए हैं, ठीक है। जेल कर हजायत में 10-15 दिन के महीना दिन रहल, ठीक है। ओखिन ठीन भेंट करे आवलथिन ओखिन कर बाप माय भाई बहिन संगी गुइया। और फिर कहता है कि ये जो पांच छोड़ा, जो पांच लड़का जो बैंक लूट कांड में जो धरा के जेल गया था, तो ये जो है 10-15 दिन जेल में रहा था और उसके बीच में जो है इसके बाप माँ, इसके भाई बहन, इसके संगी गुइया, साथी उथी जो है सब मिलने के लिए आता था, क्योंकि जो है ये बड़े घर के लोग थे बच्चे लोग, ठीक है। लेकिन हरखू जो है गरीब घर के लोग थे और हरखू जो है गरीब घर से था, ये छोटा मोटा चोरी करके जो है ये आया हुआ था जेल में, और गरीब घर के होने के कारण जो है इसके घर से कोई मिलने के लिए नहीं आता था, ठीक है। लेकिन ये जो पांच गो जो लड़का धराया था बैंक लूट कांड में, ठीक है, इसके जो है पांचों लड़का जो है काफ़ी अमीर घर के थे और इसके जो है सब जो है रिलेटिव वगैरह जो है मिलने आया करते थे यहाँ पे। जेलों के भीतर ओखिन के उछल कूद होते रही। और कहता है कि जेल के अंदर भी जो है ये पांचों जो बच्चा जो धराया था ना, जो 22-25 उम्र का था, इसका जो है उछल कूद जो होते रहता था, इधर उधर चहल पहल, ठीक है। कखनू कखनू किरकिदावे करतल है, मतलब कभी कभी जो है उछल कूद, किरकिदावे मतलब उछल कूद होता है, ठीक है। तो कखनू कखनू जो है किरकिदावे करतल है मतलब उछल कूद करने लगता है। इस सब चारों पांचों रहत बोड़ बोड़ घर के छउआ। और आपको बोले थे ना कि ये पांच गो लड़का जो धराया था बैंक लूट कांड में, ठीक है, ये इसका उम्र क्या था, 22 से 25 वर्ष के लड़के थे, ठीक है। और ये सब जो है कहाँ गए थे, जेल गए थे, और जेल जाने के कारण जो ये सब डरते नहीं थे, ठीक है। ये सब जो है बड़े बड़े घर के लोग थे। कहाँ के लोग थे ये सब जो है यहाँ पर देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, कि ये जो पांचों बच्चे जो बैंक लूट करके जो जेल गए थे ना, ये सब जो है बोड़ बोड़ घर के छउआ लगते, बोड़ बोड़ घर के बच्चे थे। कोई तो दरोगा के बेटा था, तो कोई विधायक का बेटा था, तो कोई अफसर का बेटा था। मतलब दरोगा का बेटा, विधायक का बेटा और अफसर का बेटा जो है, ये सब जो है बैंक लूट करके जो है जेल गए थे और कोई डर नहीं था, क्योंकि वो सब जानता था कि मेरे घर परिवार जो है काफ़ी बड़े आदमी पहुंच वाला है और हमको छुटा लेगा, इसलिए जी जान से जो है, शौकत से जो है ये सब जो है अपना वहाँ पे जिया करते थे, जेल में जो है समय काटा करते थे, ठीक है। ओखिन कर बेटा रहत उस सब, ठीक है, और यही सब का किसी का दरोगा का बेटा है, तो कोई अफसर का बेटा है, तो कोई विधायक का बेटा है, ठीक है, यही सब पांचों मिल के जो है एक बैंक को लूटते हैं, ठीक है।
और काफ़ी अच्छे से जो जीते हैं, इसको कोई डर नहीं होता है कि हमको जेल हुआ नहीं हुआ। वो जानता है कि मेरा, आ, मेरा बाप जो है, मेरा, आ, मेरा बाप, मेरा चाचा, मेरा जो गोतिया है, सब विधायक वगैरह है, अफसर वगैरह है, तो सब जो है थोड़ा सा जो है आ, पैसा उसे दे करके जो है हमको छोड़ा ही लेगा, इसलिए उसको टेंशन नहीं रहता था, ठीक है। जखिन लूट रिश्वत और कमीशन लई लेके बड़का बनल रहत। और ये सब जो है दरोगा जो है, विधायक जो है, अफसर जो है, ये सब लूट करके, रिश्वत करके और कमीशन लेके जो है बड़ा बड़ा जो है बना है, बड़ा बड़ा आदमी बना है, ठीक है। और पैसा वाला, इज्जत वाला, गाड़ी घोड़ा वाला, बड़का बड़का हवेली वाला रहत। और कहता है कि बहुत पैसा था, बड़ा बड़ा गाड़ी था, बड़ा बड़ा जो है इज्जत इसके पास था, ठीक है, और बड़ा बड़ा जो है इसके पास घर था, ठीक है। और इसी के बच्चे जो है बैंक को लूट करके जो है, लूटने के कारण जो है इसको जो है ये सब के बच्चे को जो है जेल जाना पड़ा था। और इसके बच्चे जो है काफ़ी शान से जो है जेल में रहता है, कोई टेंशन नहीं होता है कि हमको जेल भी हुआ है, ठीक है। छौवे पहर ले पैसा और संपत्ति से खेल आयत रहत, से ले पैसा के हवस ओखनी के बढ़ल रहे। और क्या कहता है कि बच्चे से जो है ये सब, जैसे देखो अब घर में बाप जो है, ठीक है, ये जो है दरोगा है, ठीक है, दरोगा है। अब इसका बच्चा दरोगा, तो इसका बच्चा देख रहा है ना कि मेरा बाप जो है काफ़ी भ्रष्टाचारी है, पैसा ले रहा है, ये कर रहा है, तो इसका बच्चा भी जो है देख रहा है कि हाँ पैसा के लत जो नहीं लग जाते हैं, तो इसके बच्चे को भी जो है पैसा की लत लग जाते थे। और इसी के कारण जो है बड़े बड़े लोगों के जो बच्चे होते हैं वो सब जो है पैसे के लालच में चोरी डकैती कर देते हैं। और फिर वो सब जानते हैं कि अगर चोरी डकैती के काम में अगर हम जेल चले जाएंगे तो मेरा बाप तो बड़ा आदमी है ही, वो छुड़ा ही लेगा, ठीक है। इसलिए जो है ये सब के बड़े बड़े घर के बड़े बड़े जो लोग होते हैं, बड़े बड़े जो बच्चे होते हैं, ये सब मिल के जो है पांचों जो है बैंक में जो है डकैती करते हैं। रायते दिने करोड़पति बने के मनसा रखे हलत। और ये जो पांचों बच्चा जो था, ठीक है, इसको पता था कि हम बड़े बड़े घर के लोग हैं, इसलिए बड़े बड़े कांड जो है लूटता था और रातें भर में जो है करोड़पति बनने का जो है ये सब सपना रखता था। बिन मेहनत के बापन बोर्ड बनल रहित। और कहता है कि इसका जो बाप था, जो पांचों बच्चे थे जो जेल गए थे, इसका बाप जो है बिना मेहनत किए हुए जो है बड़ा आदमी बना था। ऐसने बिना कड़ा मेहनत कर ले, विलासिता कर जिंदगी जिए ले और तनिके मेहनत, ठीक है, मतलब लूटे के वजह से कूद फाद करे हवल, तनी खुद जो है होशियारी, तनी खुद सावधानी और तनी जो है खून डरावला धमकावे वाला। अस्त्र वस्त्र से बड़ा बड़का छोटका बैंक जहाँ भगौड़ डहर जोगाड़ मिले के सुविधा बुलाइतलिन, सड़क लूटे में चढ़ाए नभाए, जंगल झाड़ बस्ती गांव सुनसान जगह जहां बेसी गामगारी मेहनत कर नहीं करे पड़ती। और ये जो बड़े बड़े घर के जो यहाँ पे क्या लिखा हुआ उसको हम समझा दे रहे हैं, ठीक है, कि ये जो बड़े बड़े घर के जो बच्चे थे ये सब जो है मेहनत नहीं करना चाहते थे, ठीक है, और ये सब जो है वहीं पे चोरी करते थे, ठीक है, अस्त्र शस्त्र का प्रयोग करके जो है चोरी करता था। अब देखिए यहाँ पर आपको बोले थे शुरू में हरकू जो चोरी किया था ना, जिसको 6 वर्ष की सजा हुई थी, तो हरखू तो गरीब परिवार से था ना, तो इसके पास कुछ अस्त्र शस्त्र नहीं था, बंदूक वगैरह, इसलिए छोटा मोटा चोरी कर, किया करते थे। लेकिन ये जो बड़े बड़े घर के जो बड़े बड़े बेटे थे पैसे वाले, ये सब जो है रातों रात करोड़पति बनने के लिए जो है अस्त्र शस्त्र का, बंदूक वगैरह का प्रयोग करके जो है भागने का जुगाड़ करके जो है, ठीक है, कि किधर से सुविधा मिलेगा, किधर से भागेंगे, ये सब का व्यवस्था करके जो है ये सब जो है चोरी करने के लिए जाया करता था, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पे बताया गया है और यही चीज़ जो है यहाँ पे देखने को मिल रहा है। हरखू कर मन आर हिया वहाँ हारी गेल रहे, और हरखू का जो मन है, ठीक है, जेल में ये सब देख करके जो है इसका मन जो है हारने लगा था, ठीक है। जेल में जाता है तो देखता है जलालुद्दीन के बारे में, जो काफ़ी जान मतलब काफ़ी जो है शान शौकत से जीता है, ठीक है, बहुत बड़ा बड़ा कांड करता है जलालुद्दीन, लेकिन जो है कम वर्ष की सजा होती है। ये देखता है हरखू। इसके अलावा हरखू देखता है कि बैंक लूट कांड में जो पांच बच्चे, जो पांच जवान बच्चे जो होते हैं उसको जो है जेल में रखा जाता है, लेकिन ये पांच बच्चे जो है काफ़ी जो है काफ़ी मतलब कि ऐश मौज से जो है जेल में रहते हैं, क्योंकि इसके जो परिवार वाले थे ये सब बड़े बड़े घर के लोग थे, ठीक है। वही हरखू देखता है कि हम छोटा मोटा चोरी करके हमको 6 साल की सज़ा हुई है, और ये सब जो है बड़े बड़े चोरी डकैती करके जो है ये सब 15-20 दिन, 1 महीना 2 महीना में रह करके जो है यहाँ से जो है निकल जा रहा है। तो वही यहाँ पे जो है हरखू जो है इसका मन जो है काफ़ी जो है थोड़ा गड़बड़ हो गया था, काफ़ी उदास हो गया था ये सब देख करके सिस्टम को। सामाजिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था और कानून न्याय की व्यवस्था देखी के, और सामाजिक व्यवस्था को देख के, राजनीतिक व्यवस्था को देख के और कानून व्यवस्था को देख करके जो है हरखू जो है काफ़ी परेशान हो गया था और काफ़ी जो है इसका मन जो है काफ़ी उदास हो गया था। वो अपन जन्म के कोसे हलै और अपने जन्म को कोस रहा था कि साधारण गरीब मजदूर परिवार ओकर भगवान काहे जन्म दिले। और जो ये जो हरखू था ये अपने जो जन्म लिया था जिस परिवार में उसको कोस रहा था कि हम क्यों जो है साधारण परिवार में जो है जन्म लिए हैं, मजदूर परिवार में जन्म लिए हैं, ठीक है। ये अपने आप को कोस रहा था कि हम क्यों जो है एक गरीब परिवार में जो है जन्म लिए हैं, भगवान काहे जो है हमको गरीब परिवार में जन्म दिया है, ठीक है। ये हरखू जो है जेल में जब जाता है और वहाँ के बड़े बड़े लोगों के बारे में जब देखता है, सोचता है, उसका रहन सहन को देखता है, तो हरखू जो है अपने आप को जो काफ़ी गिल्टी जो है, काफ़ी जो है ये सब अपने को जो है महसूस करता है और कहता है कि हमको जो है भगवान ने क्यों जो है साधारण गरीब परिवार में, मजदूर परिवार में जो हमको जो है जन्म दिया है, ठीक है। ये जो हरखू था हालांकि पढ़ल लिखल नहीं रहे हरखू जो, मगर चेतना तो रही ओकर भीतर, सोचे और बुझे के शक्ति तो ओकर भगवाने देले रही। और जो ये जो हरखू है इसको जो है ये तो पढ़ा लिखा जो नहीं था, लेकिन जो है आ, सोचने की क्षमता तो था ही इसके अंदर, ठीक है, समझने बूझने की क्षमता जो है इस पे था, ठीक है। ओकर में विरोध करे के ना तो क्षमता रही ना पहुंच, और विरोध कैसे करेगा, ये तो बड़े बड़े घर के परिवार से तो नहीं आते थे, मध्यम वर्ग के परिवार से आते थे, मजदूर घर से और गरीब घर के परिवार से आते थे, इसलिए जो विरोध करने का कोई इसके पास साधन नहीं था, ठीक है, ना ही कहीं पे कोई पहुंच था नेता मंत्री से।
कहियो ओकर साथ संग देवैया ना रहती और कोई भी जो है इसके साथ देने के लिए कोई तैयार नहीं था। लेकिन वहीं दूसरे साइड देखोगे तो जो पांच बच्चे जो गए थे जेल, ठीक है, बैंक लूट कांड में, ये पांचों बच्चे बड़े बड़े घर के लोग थे और इनको पता था कि आज हम जेल में आए तो कुछ दिन के बाद हम यहाँ से निकल जाएंगे, क्योंकि मेरे जो बाप दादा जो है वो सब बड़े बड़े घर के लोग हैं, ठीक है, सोर्स पैरवी करवा के हमको छुड़ा ही देगा यहाँ से। अन्याय विरोधी भावना जागे हलै और अन्याय विरोधी भावना जो है इसके अंदर जागने लगा, मगर लाचार रहे, बेबस रहे वो। और हरखू जो है लाचार अपने आप को फील करने लगा और बेबस फील करने लगा, ठीक है। हरखू सोचते सोचते सूती गेल रहे, हैरान रहे, हतंग पतंग बेसुध पड़तल रहे, गरीब रहे, दुखल सहल रहे, सेले ओकर हार्ट अटैक ना भेले। और हरखू जो है सब काफ़ी सोचते सोचते टेंशन में हो जाता है, ठीक है, और ये सो जाता है, ठीक है। और सोने के बाद कहता है कि लूटी लाठी के घूस पेच बेईमानी से बाढ़ल बड़का ज्ञान ओला जोदी इतना सोचतला तो कखने ओखिन के हार्ट अटैक हो जतले। और कहता है कि अगर कोई जो अगर जलालुद्दीन अगर ये सब सोचता ना तो उसको जो है कब का जो हार्ट अटैक हो जाता है, ठीक है। बड़े बड़े लोग जो चोर होते हैं, ठीक है, जो अच्छे घर से परिवार से बिलोंग करते हैं और जो पैसे कमाने के लिए जो सब जो है चोरी करता है ना, तो उसको जो है अगर ये सब सोचता है ना कि कैसे जो है हो रहा है तो उसको जो हार्ट अटैक आ जाता है, ठीक है। हरखू के जखन नींद टूटलै तखन ढेर बेरा उगि गेल रही। और जब हरखू को जो है जब सो जाता है ना जेल में, उसके बाद जब नींद खुलता है ना तो उस समय जो है सुबह हो गया होता है। आँख मचते मचते उ कसम खालक मने मन, और आँख मचते मचते मतलब आँख जो है थोड़ा सा चलाते चलाते जो है मचते मचते आँख में हाथ रख के जो है थोड़ा सा उसके बाद कसम खाता है कि अब चोरी ध्यान नहीं करब, नेखे हमर ठिन पिस्तौल और राइफल, मेहनत मजदूरी करके जियब सैठा बेस। और फिर हरखू जो है कसम खाता है जेल में कि अब छूटने के बाद जो है यहाँ से हम चोरी धंधा जो है नहीं करेंगे, मेरे पास पिस्तौल और राइफल नहीं है, मेरे जो है घर वाले बड़े बड़े लोग नहीं हैं, मेरे घर परिवार जो है बड़े बड़े लोग नहीं हैं, जिसके कारण जो है अब हम मेहनत करेंगे, मजदूरी करेंगे और अपना जो है ज़िंदगी जो है जिएंगे और चोरी डकैती यहाँ पे नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये जो हरखू है जब जेल जाता है तो जेल जाने के बाद किसको देखता है, किसका रहन सहन देखता है, तो वहाँ पे देखता है जलालुद्दीन का जो है लाइफ स्टाइल देखता है, ठीक है। इसके अलावा जो है पांच जो, पांच जो बाईस से पच्चीस साल के जो बच्चे थे, ठीक है, बाईस से पच्चीस साल के बच्चे जो थे, जो बैंक लूट का, बैंक को लूट करके जो है उसके कारण जो है इसको जेल की सजा हुई थी, ये सब का लाइफ स्टाइल देख करके जो है ना हरखू के मन में काफ़ी कुछ जो है सोचने की क्षमता जो है पैदा किया, जिसके कारण हरखू जो है सोच लिया कि अब जो है हम जो है चोरी डकैती नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा घर परिवार जो है बड़े लोगों से बिलोंग नहीं करता है, हमारा जो है सोर्स पैरवी करने वाला कोई नहीं है, ठीक है। छोटा मोटा चोरी करने के कारण छः साल की सज़ा हो रही है, ये इससे काफ़ी दुख हो गया था, ठीक है।
इसके बाद जो है यहाँ पे ख़त्म हो जाती है कहानी, और इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट कुछ हम इसके आगे जो कहानी है उसको हम स्टार्ट करेंगे। जो नए बच्चे हैं वो जो है Exam Portal App को इंस्टॉल करके, ठीक है, इसका क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। टॉपिक वाइज टेस्ट हो रही है, इसका टेस्ट और पिछले जितने भी क्लासेस के टेस्ट हुई है वो संडे को हम लेंगे एक ही दिन, ठीक है। अभी क्लासेस कंटिन्यू होने दीजिए और समय पर कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस 25 मार्च तक, ठीक है। बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.